हेलो स्टुदेंट्स आज हम लोग एक्सरसाइज 1.5 पढ़ेंगे टीके ना 1.4 तर्स अप्रेट हुए था आज से एक्सरसाइज 1.5 पढ़ेंगे इसमें रोमन नुम्रस दिया हुए है रोमन पढ़ता थी हम जो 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 फूर फूर फ़ाइब सेवन सब पढ़ते हैं कि यह काउंटिक नंबर है यह सब कर लाता है हिंदू अरेविक सिष्टम के नंबर से 012345 जो भी आंद्व सारी संख्या इसी से बनती है 3456789 जित्ते भी संख्याएं हैं इहीं 10 संख्याओं से मिलकर बनी होती चाहा कि इतनी भी बड़ी हो या छोटी हो टेके नाच तो यह किस नंबर यह कौन से नंबर कहलाते हैं यह कहलाता है हिंदू अरेविक सिष्टम हिंदू अरेविक पर्धत में हैं परन्तु हम लोग जब कच्छा में पढ़ते हैं तो देखते हैं क्लास में ऐसा लिखा रहता है कच्छा चार कच्छा पांच इस तरह से लिखा रह रोणन कहलाता रेंगे इंडर सीर्थी उठीस होती है विbe में विडिली होती है लिए जैसे एक को इस तरह से लिखते है 큰 साथ पीप्सक्ताइबiding चार पांच छै साथ ऐसे रख देते हैं एक दूप तीन को भी एक, दो, तीन चार पांच, छै, साथ आठ नाव दस ग्यारा लिखना हो यह दस हो गया दस एक ग्यारा दस दो बारा दस तीन तेरा दस चार शाउदा दस पांच पंद्रा दस छैसोला दस साथ सत्रा दस आठ अठारा दस नौग उनाईस और दस दस बेश ठीके, इस जूड़ा दस यह, दस यह, दस दस बेश इसे तरह दस एक कैस यह हो गया हमारा बाईस यह हो गया थेईस यह हो गया जोविस यह हो गया बच्चिस यह हो गया 26, यह हो गया 27, यह हो गया 26, यह हो गया 27, यह हो गया 29 और यह गया 30, ठीकर फिर इसी तरह से हम संख्याम पर ऐसे बढ़ाते जाएंगे, लिखते जाएंगे, ठीकर ना? ऐसे किंती लिखते जाएंगे तो किंती लिखते लिखते बहुत साथी हो जाएगी ठीक है यहाँ पर एप सी ध्यान देंगे कि जैसे 30 लिखा हुआ है 38 के लिए तो ठीक है यह 32 ते 30 जब यहाँ पर 40 आएगा तो 40 में 4 बार ऐसे एक्स लिखा जाएगा किसी भी यह जो चिम्न है किसी भी चिम्न को अधिक्तम तीन बार लिख सकते हैं अधिक्तम इतनी बार लिख सकते हैं तीन जैसे हम एक, दो और तीन लिखे तो चार को ऐसा नहीं लिख सकते हैं चार को ऐसा लिखते हैं चार को हमने कैसा लिखा 40 को फिर क्या लिखेंगे 40 के लिए हम 50 को लिखेंगे 50 होता है 50 को हम लिखते है L ठीक है 50 को क्या लिखते है L लिखते है यहाँ पर जो 40 लिखना हो तो हम L लिख लिए और उसके यह बाए साइट पे क्या लिखते है X इसी भी बड़ी संख्या के बाएं साइट में जो भी संख्या लिखी रहती है बड़ी संख्या के बाएं साइट में जो भी संख्या लिखी रहती है ठीक है? उसको क्या करते हैं? बड़ी संख्या से हमेशा खटाते हैं क्या करते हैं? खटाते हैं जी देखे वो बड़ी संख्या के वाए साइड में क्या लिखा हुआ। वदस लिखा हुगा है। ये क्या है। पचास है। पचास में दस घठाएंगे तो 40 जैसे एक 40 वाए लाइन है। फिर 40 वाए लाइन के क्या लिखेंगे। XL1 41 बाए साइड में जो छोटी संख्या लिखी रहेगी वो जोड़ी आती है बाए साइड में जो छोटी संख्या लिखी रहेगी वो क्या की जाती है घटाई जाती है ठीक है बाए साइड में जो छोटी संख्या लिखी वो जोड़ी आती है और बाए साइड में जोटी संख्या क तो गटाते हैं बडे संख्या के इन में से पुछ हैं नमर को 50 को अशेड नोट करते हैं 100 को सी से दिलोट करते हैं 500 को करते हैं कि इस तरह से अभी आपको वन थाउजन के अंदर ही संख्या सब्सक्राइब करते हैं या आपको इतना याद रखना है इसी में से हमारी बद थाउजेट तक की सारी संख्याइब बन जाएंगे ठीक है इसमें कुछ रूल्स होते हैं इसको लिखने में कुछ रूल्स लगते हैं वो रूल्स को भी आप लोग धियान रखेंगे वो रूल्स कौन से होते हैं फस्ट रूल है इसका repetition of a symbol means addition of the value that Roman numeral it should be kept in mind on repetition of a symbol a symbol is never repeated more than three times कोई भी चिन तीन से जादा बार repeat नहीं होता है अन्य जदा इपोर्टी को अम चार बार एक्स नहीं नहीं सकते कोई भी symbol तीन बार से जादा repeat नहीं होता a symbol is never repeated more than three times fail इसके लिए second rule का है second rule है symbol VLD यह जो 5 है L है और D 5 है 50 है और 500 है are never repeated इनको दो बार नहीं लिखा जा सकता है इनको दो बार नहीं लिखा जा सकता है ठीक है ठीक हो दो बार भी लिख सकते जैसे ऐसा अगर लिखना हो यह गलत है ठीक है यह क्या है गलत है पांच एक पांच यह गलत दिखा हुआ ठीक है इस तरह से यह संक्षाई क्या होती है हो इस विखन situação स्थे सतरके है यह जो इतन कि पर इतन ऐस दो नहीं वह दो तिस वाज तको ए इसे रिखते हैं ठीक है रिखिलते हैं ठीक है मम ए इसनलिखना धूल Zurda और ताम थे लिखन हो तेन के जरश Кरण जो नहीं तो फीर से अब लिख एक यहीं हिए कि ये संख्या और होती है पर तीन से ज्यादा पर ये भी रिपीट नहीं होगि ज्यादा ज्यादा कितनी बार होंगे की डार मुझेर और हरीचिधि कोई भी संख्या लीकिय हुई है तो वो बढ़ी संख्या में हर्मेशा कटाई जाएगी जैसे M, यह मतलब क्या हुआ 1 An incomes C मतलब क्या हुआ 100 M मतलब क्या हुआ M मतलब क्या हुआ एक ला यह ऐसा लिखा हुआ है इसका मतलब यह क्या लिखा हुआ है 900 लिखा हुआ है यह CM जो लिखा हुआ है यह Chief Minister नहीं लिखा हुआ है M लिखा हुआ है 1000 C लिखा हुआ है 100 इसका मतलब इसमेश को क्या करना है धटाना है अगर यही इस तरह से लिखा होता तो यह कहा दिखा हुआ है दाई और लिखा हुआ है दाई और यह हो गया 100 और यह हो गया 1000 तो दाई और लिखा हुआ है तो यही इसमें जुड़ जाएगा तो यह हो जाएगा If a smaller numeral return to the right side of a large number, then its value is added to the large numeral. टेक है? तो ये साब आप लोगो थोड़ा सा याद रखना है. इसी सिर्टेट हमारी अप्ली एक्सर्स आई है. उसके देखने कुछ गुस्टेंस. फर्स्ट दिया हुआ है. Write the Roman numerals for each of the following. Write the Roman numerals for each of the following. ठीक है? नीचे कुछ शर्टाइज ही है, उनको रोमन पर दब के लिखिये है. यह इन्दी वालों के लिए लिखा हुआ है. इन्दी से लिखना जाएंगी तो ऐसे लिख सकते हैं. नीचे लिखिये संख्याओं को रोमन पर दब में. लिखिये, ठीक है, उसमें पाइसे दिया हुआ है, एक, यह हिंदू रेविक सिस्टम में दिया हुआ है. इसको रोमन नेंबर पर क्या लिखेंगे? 25 लिखा हुआ है. क्या लिखा हुआ है? 25. तो यह हो गया अवारा 10. 10. 10 और 10, 20. और 5 पर ऐसे लिखते हैं, यह हो क्या? 25 हो गया. ठीक है? 39. 39. 39. 1, 2, 3. और यह हो गया 39. फिर है? 39 के बाद है? 61. 39 के बाद क्या है? 61. 39. तो फिफ्टी को और कैसे लिखते हैं? 50 को और लेक्से लिखते हैं. L. ठीक है? और L में, अगर आमकी इस तरह से 11 कटाएं, तो 39 लिखा जा सकता है. ठीक है न? L में, अगर इस तरह से हम इसको कटाएं, तो 39 लिखा जा सकता है. L को अगर इस तरह से गटाएं, तो 39 लिखा जा सकता है. ठीक है न? ठीक है? यह हो गया हमारा 39. अब निश्ट दिया होएं, इसमें? 61. 61 दिया होएं, तो 50 को किससे रेप्रेजेंट करते हैं हम? L से रेप्रेजेंट करते हैं फिप्पी को? L, 50 हो गया, X, 10, 50, 10, 60, और 8, एक से रेप्रेजेंट हो गया, देएंगे न? 61. उसके बाद दिया होएं, 78. 78 को किससे रेप्रेजेंट करेंगे? यहीं, 50, 60, 70, 75, 6, 7, 8, 78 हो गया, पर इसके बाद दिया होएं, 94, 94, इनमबर पे दिया होएं, 94, तो यह हो गया हमारा 100, ठीक है? 100 में, हम इसमें इस तरह से नहीं गटा सकते हैं, यह गलत हो लाएगा, C में इसको नहीं गटाना है, ठीक है? तो हम 100 में 10 को गटा लेते हैं, 100 में 10 को गटाएंगे तो 90 आएगा, 100 में 10 को गटाएंगे तो 90 आएगा, क्योंकि C में केवल EX गटा सकते हैं, या फिर A कटा सकते हैं, बस, तो यह होगे 94, फिर F नमबर 205, 205, 102 के से लिखते हैं, C से, यह 100 हो गया, यह बहुर लिख दिये, 100, 200, और यह 5, 205 हो गया, फिर उसके बाद हैं, 595, 500 हो किस से लिखते हैं, D से लिखते हैं, तो यह होगे हमारा 500, और क्या लिखना है, 95, यह देखो, 500, और C, 600, और C के इदर X लिखा हुआ है, सोटी संख्या लिखिया है, मतला X इसमें क्या करेंगे, घटाएंगे, टेके न, तो इतने कमार कितना हो गया, 90, 300, और 10 घटा दिये तो नगबे, यह होगे 500, 90, और यह हो क्या, 5, ह multic क्याएंगे, बन्यूएंगे, 5, 1, 2, 5, 8, बाया सर्थमंद्स, हमान। 1289 दिया हुआ है तो 1000 1000 को किसे प्रेजेंट करते हैं M से 1000 हो गया अब 200 तो C, C 1200 हो गया 50 L और 8 6, 7, 8 नेश्ट है 15 1540 1540 1500 M 1000 हो क्या T है B 500 होता है और कितना लिखना है 40 लिखना है तो 40 लिखने के लिए ये दर को L लिख दिया L बनका 50 होता है ये तो 550 हो गया तो हमने इस में ता स्यापर गटा लिए तो इसके बाद नेश्ट जे नमबर 2000 Very easy 1000 को यम ये बहुरी हम लिख दिये कितने 1000 हो गए 2000 ये हो क्या हमाना फर्स्ट ये हिंदू रेविक सिस्टम में लिखा होगा था इसको हमने Roman Numbers में Convert कर दिया 2nd आप दिया आप नेश्ट कर देना 2nd आप नेश्ट कर देना ये हिंदू रेविक Numbers Numbers राइट दिये चाहते फालोउइंगे ये हिंदू रेविक Numbers ठेक है अब क्या करना है रोमन में दिया हुआ है उसको हिंदू अरेविल पज़त में लिखना है निमन लिखिद रोमन संख्याओं का रोमन संख्याओं को हिंदू अरेविक पर धर्षी में लिखिए ए बी आई ये तो आप दो अच्छी करा जांकते हो किसी का चाप पोच्छ भी गए हो सेट्स बी एक्स एक्स आई दस बीस तेश इधास दस है और एप तेश तर्थी बन फिर है सी एक्स एल आई वे एल एल के पीछे एक्स भी खा हुआ है एल क्या होता है फिप्टी पचास पचास में एक्स को गटाएंगे तो पचास में दस गटा देंगे तो चालिस और यह क्या है चाल फिर्टी फोर यह फिप्टी हो गया यह माइनस टेंड दस गटा देंगे बाईयों की संग्या गटाई आती है और दाईयों की जोड़ी जाती है पचास में दस गटाएंगे चालिस और जोड़ दिया तो चालिस हो गया फिर D L L बनको 50 फिर ट्रपलियर 60, 70, 80 फिर भी आई कितना हो गया 50, 40, 70, 80, 55 और एक 86 56 हो किया E X C C क्या है C 100 है 100 है C उनलब 100 100 में 10 को क्या करेंगे गडाईएंगे राइट साइट की जोड़ी जाती है 10 गडाईएंगे 100 में तो 90 और ये 2 क्या है इसको क्या करना है जोडना है 92 बादना है F C C C X X V । । । 520, 620, 6 мин 520, GPS 520, GPS 620, GPS C, M, X, L C, M, L, X L, X C, M, L, X M M बंदब कितना होता है M बंदब होता है 1000 तो यह हो क्या 1000 बाहियों छोटी संख्या लिखिए तो घटा ही जाएगी बाहियों है क्या 100 1000 यह M हो गया इसमें C को घटाएंगे 100 कितना हो गया यह कितना हो गया 900 L, L मतलब कितना होता है 50 अब इदर जोड़ेंगे तो 900 यह हो गया इदर और 50 950 और यह 10 यह हो गया हमारा 900 60 H M, C, I, X M मतलब रेखे जाना C मतलब 100 तो 1100 जोड़ेंगे कितना हो गया 1100 1100 और यह क्या है 9 है 1109 I M, C, C V 1100 कितना हो गया हो 1000 और यह कितने है 100 तो यह कितना हो गया तीनों मिलाके 1200 1205 6 और 7 1207 J A D, C, C B TRIPLE I D बत्र क्या होता है 500 500 C 100 तो D 500 C 100 500 तो 5 6 7 75 6 7 8 700 A तो यह हो क्या हमारा 2nd question ठीक है यह क्या हो क्या हमारा 2nd question एक और बचा हुआ है उसको भी कर लेते है THAT number One number which of the following are meaningless which of the following are meaningless that मेंडिंग लेस मतलब अर्थ हीन इन में से कौन सा अर्थ हीन है किसी काम का नहीं है निम्न में से कौन सी संक्या अर्थ हीन है तीक है फ़स्ट दिया हुआ है ऐङ्स एक्स सी ये क्या होगी इस पर हम घुई साथ लिख लेते हैं या फिर इसे मीनिग्लेस है उसको मीनिग्लेस लिख लगते है यहाँ पर देखेंगे एक्स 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 तो ठीक है कि यह सी के बगल में एक्स लिखा होता तब तो सही था है यह दो एक्स लिखने के कारान यह क्या हो गया है मीनिकलेस हो गया हुआ है इसका हम कोई भी मान नहीं लिख सकते हैं आत्हीन है प्रिक है बनला इसको हम रोमन में नहीं लिए सकते इसका हम हिंदू रेविक सिस्टम में कोई विपाद नहीं लिए सकते बी नम्मर L XVI यह लिखा होगा है L मतलब क्या होता है L का मतलब होता है 50 पचाश, दसाट, पाच, पैसेट, इचाशट यह सही ही हुआ है ठीक है? यह में इंग्रेस नहीं है फिर C नमबर C नमबर पे लिखा हुआ है X, L, B और फिर 1, 2, 3, 4 ताइम्स 4 ताइम्स वह लिखा हुआ है आप 4 ताइम्स कोई भी यह संकेट रिपीट नहीं होंगे, ज्यादा ज्यादा इतनी वार लिखे आ सकते हैं तीन वार लिखे आ सकते हैं तो यह भी क्या है हमारा? मेनिंग्लेस है अन्नम इसका कुछ भी मान ऐसे नहीं लिख सकते हैं ठीक है? यह लिख दें यह 50, 50, 10 बटाली यह 40, 5, 45, 47, 47, 48, 48 यह लिख सकते हैं, कोई ही कर रही है वी आई, ऐसा भी लिख सकते हैं कि कितना होगा है? 26, 37, 36 यह मेनिंग्लेस की 36 लिख सकते हैं इसको इसके बाद है ए यह भी मेनिंग्लेस है क्यों? क्योंकि 100 में से केबल 10 गटता है, एक्स गटता है या फिर एक गटता है फिर नहीं गटता है ठीक है? यह तो ठीक है, 100, 100, 200 यहां ऐसा नहीं कि इसमें 5 गटाते है बी को नहीं गटाया जाबता है ऐसी से F C, I, B C, 100 और यह क्या हो गया? 4 104, एक्सो चार तो इसको एक्सो जाना लिख सकते हैं के प्लिखा हुआ है फिर G G में 4 टाइम्स एक्स लिखा हुआ है कोई भी नोटेशन कितनी बार हम लिख सकते हैं, ज्यादा ज्यादा 3 टाइम लिखीट हो सकता है यह 4 टाइम लिखा हुआ है मत्दब यह भी क्या है हम? मेनिंगलेस है अर्थ ही, किसी का आपका नहीं है H H में लिखा हुआ है C, C I, I, V यह इस तरह से पहले दो बार कभी नहीं आता है इसका मत्बब क्या होता है 5 में 1 और 2 गटाना 5 में 2 गटाना ही हो, 3 तो उसको ऐसे लिखते हैं ठेगे न यह संकेट केवल एक बार आ सकता है एक केवल बड़ी संकेट के पहले केवल एक बार आ सकता है क्योंके न, दो बार नहीं आ सकता यह भी मेनिगलेस हो क्या I LX भी लिखा हुआ है L मतलब 50 10-60 और यह 5-65 यह जहीं लिखा हुआ है इसको आप लेख सकते हैं उसके बार है लाज यह X L IX I V इसलिए यह भी हमारा मेनिग एस है ठेक है दुबारा यह सब नहीं पढ़ाया जाएगा सबकी नोटबुक कंप्लीट रहनी चाहिए Thank you